परिचय। लो ये आई शकरकंदी और ये रविवार का मांसाहार। मेरे ख्याल से अब हमें खाने को तैयार होना चाहिए। हम सभी को स्वादिष्ट खाना अच्छा लगता है। तो आइए आहार के बारे में कुछ जानें। आओ सीखें। आहार के बारे में बताना। आहार के स्रोत बताना। सुरक्षात्मक भोजन के बारे में जानना। शाकाहारी और मांसाहारी भोजन के बारे में अंतर बताना। आहार। हम सभी को ज़िंदा रहने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है। हम रोज़ाना अलग अलग तरह का भोजन करते हैं। भोजन हमें खेलने और काम करने के लिए ताकत देता है। ये हमें स्वस्थ रखता है। ये हमें मज़बूत बनाने और बढ़ने में भी मदद करता है। पौधे हमें भोजन देते हैं। हमें भोजन पौधों और जानवरों से मिलता है। दोस्तों, पौधे हमें फल व सब्ज़ियाँ देते हैं। वे हमारे लिए अच्छे होते हैं। तथा जानवरों से हमें मांस, अंडा और दूध मिलता है। सुरक्षात्मक भोजन। दोस्तों, भोजन हमें बहुत सी बीमारियों से बचाता है। जो भोजन हमें बीमार पड़ने से बचाता है, उसे हम सुरक्षात्मक भोजन कहते हैं। हमें ढेर सारा पालक, बंद गोभी, सेम और फल खाने चाहिए। शाकाहारी और मांसाहारी। भोजन दो प्रकार का होता है। भोजन या तो शाकाहारी या मांसाहारी हो सकता है। क्या आप इस बारे में और जानना चाहेंगे? तो आइए इसके बारे में जानें। फल, सब्ज़ियाँ, दूध और दूध से बनी सभी चीज़ें शाकाहारी भोजन कहलाती हैं। आमतौर पर हमें शाकाहारी भोजन पौधों से मिलता है। आपका पसंदीदा चीज़ और आइसक्रीम भी शाकाहारी भोजन है। अंडा, मुर्गा, मांस और मछली मांसाहारी भोजन है। हमें मांसाहारी भोजन जानवरों से मिलता है।
हमने क्या चर्चा की? भोजन हमें ताकत देता है और बढ़ने में हमारी मदद करता है। हमें पौधों और जानवरों से भोजन मिलता है। सुरक्षात्मक भोजन हमें बीमारियों से बचाता है। फल, सब्ज़ियाँ, दूध और दूध से बनी चीज़ें शाकाहारी भोजन होती हैं। अंडे, मुर्गा, मांस और मछली मांसाहारी भोजन हैं।